हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Francisco De Almeida की। 1505 में पुर्तगाल के राजा ने तीन साल के कार्यकाल के लिए भारत में एक राज्यपाल नियुक्त किया और पुर्तगाली हितों की रक्षा के लिए पर्याप्त बल के साथ सत्ताधारी को सुसज्जित किया। नवनियुक्त governor Francisco De Almeida को भारत में पुर्तगालियों की स्थिति को मजबूत करने और Aden, Ormuz और Malacca पर कब्जा करने, मुस्लिम व्यापार को नष्ट करने के लिए कहा गया था। उन्हें Anjadiva, Cochin, Cannanore और Kilwa में किले बनाने की भी सलाह दी गई थी। Almeida हालांकि Zamorin के विरोध के साथ सामना करना पड़ा। मिस्र के Mameluk Sultan से खतरा था। वेनिस के व्यापारियों द्वारा प्रोत्साहित किया गया, जिनके आकर्षक वाणिज्य अब पुर्तगाली हस्तक्षेप के कारण खतरे में थे। मिस्रियों ने पुर्तगालियों की प्रगति को रोकने के लिए लाल सागर में एक बेड़ा उठाया। 1507 में मिस्र और Gujarat की संयुक्त नौसेनाओं द्वारा Diu के पास एक नौसैनिक युद्ध में पुर्तगाली स्क्वाड्रन को पराजित किया गया और Almeida का बेटा मारा गया था। अगले साल Almeida ने दोनों नौसेनाओं को पूरी तरह से कुचलकर अपनी हार का बदला लिया। Almeida की दृष्टि पुर्तगालियों को हिंद महासागर का स्वामी बनाना था। उनकी नीति को ब्लू वाटर पॉलिसी यानी कोर्टिज सिस्टम के रूप में जाना जाता है। तो ये थी कहानी Francisco De Almeida की। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।